Bihari style egg curry का स्वाद ही डिफरेंट होता है। ना तो टमाटर का इस्तेमाल करेंगे, ना किसी चीज़ को पीसना या ग्राइंड करना, ना कोई झंझट। बहुत आसानी से ये बन जाता है और टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो एकदम मज़ेदार सी बिहारी स्टाइल egg curry बनाने के लिए अंडों को सबसे पहले उबाल लीजिए और उसके छिलके को हटा दीजिए। और देखिए इस तरह से आपको कट मार्क लगाना है। बस तीन से चार कट मार्क लगाएंगे हम ताकि ग्रेवी है ना अंदर तक जाए। और यहाँ देखिए हमने इस्तेमाल किया है चार मीडियम साइज़ के प्याज, ढेर सारा लहसुन और अदरक। अब जो हम ग्रेवी तैयार करेंगे ना वो होगी प्याज की ग्रेवी, तो इसलिए मैंने प्याज ज़्यादा लिया है। अगर आप सात से आठ अंडों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको प्याज की मात्रा भी बढ़ानी होगी, यानी छः से सात आपको प्याज डालना होगा। ठीक है, देखिए इस तरह से रफली कट कर लेना है। और अब प्याज को रख लीजिए साइड में और अब देखते हैं आगे का प्रोसेस। अदरक, लहसुन या प्याज का हम पेस्ट तैयार नहीं करेंगे, सारी चीज़ों को रफली ही डालेंगे। तो देखिए यहाँ पे लहसुन और अदरक को मैं कूट करके रख लूँगी, आप चाहें तो इसे क्रश करके भी डाल सकते हैं। अच्छा, ये जो रेसिपी है वो बैचलर्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए या जो ऑफिस जाते हैं जिनके पास मिक्सर ग्राइंडर नहीं होता उनके लिए बहुत अच्छी है। और अब पैन को गर्म कीजिए और उसमें डालिए एक चम्मच सरसों का तेल। तो इस रेसिपी में सरसों का तेल का इस्तेमाल होता है और टेस्ट बहुत गजब का आता है। तो अब हमें क्या करना है, अंडों को फ्राई करना है। एक एक करके सारे अंडे मैं इसमें डाल दूंगी और इसमें डालना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए। मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई कर लीजिए अंडों को जब तक कि कलर चेंज ना हो। मीडियम हीट पे इसे फ्राई कीजिए और देखिए इस तरह का कलर हो जाना चाहिए। देखिए अच्छी तरह से ये भुन गया। चलिए हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। और आप चाहें तो इस वक्त थोड़ा सा नमक और काली मिर्च पाउडर भी इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं। चलिए अब इसी पैन का हम इस्तेमाल करने वाले हैं तो इसे पोंछ लूँगी मैं टिश्यू पेपर से। और अब इसमें डालिए दो बड़े चम्मच सरसों का तेल, क्योंकि बिहारी स्टाइल जो egg curry होती है ना उसका मज़ा तो mustard oil में ही आता है। और सरसों तेल को बढ़िया गर्म कीजिए जब तक कि इसमें से धुआं ना आने लगे। देखिए इस तरह से। और अब इसमें डालेंगे दो तेज पत्ता और थोड़े से खड़े गरम मसाले। इसमें मैंने लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी ये सब डाला है। और अब हमें डालना है दो सूखी हुई लाल मिर्च। चलिए इसके बाद प्याज डाल देना है हमें और मीडियम फ्लेम पर प्याज को अच्छे से फ्राई करना है।
तो प्याज की भुनाई होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद हमें इसमें डालना है अदरक और लहसुन। चलिए अदरक लहसुन डाल देते हैं और इसे भी बढ़िया से फ्राई करेंगे। अच्छा, इस वक्त चाहें तो आप दो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो। चलिए मिक्स कर लेंगे और बढ़िया से फ्राई कर लेना है। देखिए कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। तो अब हम डालेंगे इसमें कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालिए, दो चम्मच डालिए धनिया पाउडर, एक चम्मच डालना है जीरा पाउडर और एक चम्मच भर करके कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच डालिए काली मिर्च पाउडर, उसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। चलिए मिला लेते हैं इसे, अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से इसका कलर बहुत ही बढ़िया हो जाएगा और ये तीखा भी नहीं होता, इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला है। और आधा चम्मच मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीखी वाली लाल मिर्च। और मसालों की बढ़िया से भुनाई होनी ज़रूरी है। अगर पैन में चिपकने लगे तो थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए और इसे बढ़िया से भूनिए। चलिए अब स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। तो लगभग चार से पाँच मिनट तक मैंने मसालों को भूना है लो फ्लेम पे और देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब बारी है इसमें पानी ऐड करने की। तो एक कप के करीब मैंने इसमें पानी डाला। आपको जितनी ग्रेवी रखनी है उसके अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। थोड़ा पानी और डाल देते हैं। देखिए तो लगभग एक कप पानी कुल मिला करके मैंने डाला इसमें। और अब इसमें डालना है देखिए ये लहसुन। तो पूरा एक लहसुन मैं धो करके इसमें डाल रही हूँ। तो जो बिहारी स्टाइल egg curry होता है ना, इसकी ये स्पेशलिटी होती है, इसमें पूरा लहसुन डाला जाता है। अगर आप चाहो तो दो लहसुन भी डाल सकते हैं और ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं ना तो तीन चार लहसुन भी डाल सकते हैं। ये इसके टेस्ट को बिल्कुल डिफरेंट कर देता है, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और अब कवर करके हम दो से तीन मिनट तक इसे उबाल लेते हैं ताकि लहसुन का जो फ्लेवर है ना वो ग्रेवी में अच्छे से आ जाए। ग्रेवी जब उबलने लगे, उसमें उबाल आ जाए जब, तो अब हम क्या करेंगे, फ्राई किए हुए अंडों को इसमें ऐड करेंगे। मिक्स कर लेना है इसे। और सबसे एंड में हमें डालना है garam masala powder. तो एक चम्मच garam masala powder मैं डाल रही हूँ और कवर करके लो फ्लेम पे हमें इसे पकने देना है लगभग तीन से चार मिनट तक, ताकि ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो जाए। तो चलिए इसे कवर कर देते हैं।
तो लगभग चार मिनट तक मैंने इसे लो फ्लेम पे पकाया और देखिए ग्रेवी हो गई है गाढ़ी। बस हमें इतनी ही थिक ग्रेवी रखनी है। और देखिए अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच घी। ये भी इसके टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। वैसे तो ये ऑप्शनल है, पर अगर आप डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। चलिए कवर करके दो तीन मिनट और कुक करते हैं, क्योंकि घी का फ्लेवर भी तो इसमें आना चाहिए ना। तो लगभग दो मिनट मैंने इसे फिर से पकाया और देखिए कलर बहुत ही बढ़िया आया है और लहसुन भी अच्छे से पक गया है। तो अब फ्लेम को करिए बंद और इसमें डालेंगे ढेर सारी धनिया की पत्तियाँ। तो फ्रेश फ्रेश धनिया की पत्तियाँ डालिए और मैं इसमें दो हरी मिर्च भी डाल रही हूँ। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, ये बस गार्निशिंग के लिए है। कवर करके थोड़ी देर हम इसे छोड़ देते हैं, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। घर में अगर किसी को सर्दी जुकाम हो जाए या बच्चों को सर्दी लग जाए तो इस तरह से egg curry बनाकर दीजिए, बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो इसी बात पे एक लाइक कर दीजिए और कमेंट करके हमें बताइए कि ये रेसिपी कैसे लगी। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। So thanks for watching, bye bye and take care.